Hello friends, welcome to our new video of Vodafone Idea. तो फ्रेंड्स, Vodafone Idea के शेयर में जैसे हमने कल में डिस्कस किया था कि हमें एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है और मॉर्निंग सेशन में वही होता हुआ दिखा। शेयर ने जो है 8.20 रुपीज़ का हाई बनाया, लगभग टू टू थ्री परसेंट हमें और ज़्यादा शेयर में जो है तेज़ी देखने को मिली थी। लेकिन उसके बाद जो है हमें थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर देखने को मिला और शेयर जो है क्लोज हुआ 0.64% अप, वो क्लोज हुआ 7.90 रुपीज़ पे। तो क्यों ये सेलिंग प्रेशर देखने को मिला उसके बारे में जो है फ्रेंड्स इस वीडियो में हम जानते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो भी हमारे नए व्यूअर्स हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स Vodafone Idea के बारे में टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो फ्रेंड्स, Vodafone Idea से रिलेटेड एक अपडेट आया था जो कि निगेटिव था थोड़ा, बट इसको इतना निगेटिव नहीं माना जाएगा। क्यों, मैं बताता हूँ। यहाँ पे आप देखिए, Vodafone Idea fails to renew bank guarantees amid financial constraints six time. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो Vodafone Idea के ऊपर बहुत सारा डेट है, ये आप लोगों को पहले से ही पता है। तो डेफिनेटली ये बैंक गारंटीज भी रिन्यू नहीं कर पाएंगे, ये बाय डिफ़ॉल्ट है। फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट की वजह से ये इशू फिलहाल Vodafone Idea फेस कर रहा है और Vodafone Idea ने जो है बैंक्स को जो है टाइम मांगा है थोड़ा। तो कितनी अमाउंट है यहाँ पे आप देखिए, Vodafone Idea has failed to renew some lapsed bank guarantees, some as low as 99 lakh, and sought more time for the center to replenish them, underscoring the precarious financial at the debt-laden telco that is continuously losing subscribers to of its bigger rivals. तो जो एयरटेल और जियो है ये राइवल्स है, हमें पता है Vodafone Idea के, और उनकी वजह से जो है कंटिन्यूसली जो है सब्सक्राइबर बेस जो है Vodafone Idea लूज कर रहा है। Due to our weak financial position, we are not in position to issue replacement of rupees 99 lakh and 32.49 crore as this requires 100% cash margin to be provided to the banks. तो ये Vodafone Idea ने कहा है कि हम एज ऑफ now ये जो है पे नहीं कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे क्लियरली उन्होंने बोला और टाइम मांगा है। तो फ्रेंड्स, मैंने क्यों बोला वीडियो के बिगिनिंग में कि इतना इम्पैक्ट नहीं है इसका, क्योंकि फ्रेंड्स ऑलरेडी हमें पता है कि Vodafone Idea के ऊपर काफ़ी बड़ा डेट है और यहाँ से आगे जितनी भी बैंक गारंटीज रहेंगी या जो लोन्स रहेंगे उनको वो चुकाने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है एफर्ट जो है उनको लगने वाले हैं। और रिसेंटली उन्होंने जो है 77 करोड़ का जो है 10% का जो ड्यूज़ होते हैं वो भी पे किया था। तो डेफिनेटली यहाँ पे इतना बड़ा ड्यू पे करने के बाद Vodafone Idea थोड़ा सा फाइनेंशियली जो है स्ट्रेस फील करेगा और उसी की वजह से जो है यहाँ पे हमें ये डिटेल्स देखने को मिली है। आने वाले समय में जो है फ्रेंड्स हम देखते हैं कि किस तरीके से Vodafone Idea का शेयर आगे बढ़ता है। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आते हैं फंड रेजिंग के बारे में तो आपको मैं भी वो पोस्ट करता रहूँगा। Thank you for watching this video.